नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं BiharNews. आगामी बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस को लेकर कई उम्मीदवारों ने अपना चुनावी ताल ठोक दिया है और इसी क्रम में आज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कुम्हरार विधानसभा के निर्दलीय उम्मीदवार विनोद पाठक। तो चलिए सीधे उनसे मुलाकात करते हैं और जानते हैं कि आने वाले चुनाव को लेकर उनके पास क्या कुछ रणनीति है। विनोद जी, सबसे पहले तो आपका BiharNews में स्वागत है।
धन्यवाद। सबसे पहले मैं कुम्हरार की जनता को और बिहार की जनता को हाथ जोड़कर सादर प्रणाम करता हूँ।
विनोद जी, चूंकि आप एक निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर आपने दावा ठोका है, तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आखिर जनता आपको वोट क्यों दे?
ऐसा है कि पहली बार जब आदमी चुनाव लड़ता है तो जनता उसके चाल चरित्र को देख करके, उसके बैकग्राउंड को देख करके वोट देती है।
जी।
तो मेरा जो बैकग्राउंड और चाल चरित्र है वो जनता के नज़रों में स्वच्छ छवि का रहा हुआ है। हम एक व्यवसायी हैं और व्यवसाय करते हुए कुछ उसके कमाई के हिस्सा को निकाल करके दान पुण्य में, समाज सेवा में लगाते हैं, जिससे प्रभावित होकर के लोगों को लगा कि ये विनोद कुमार पाठक जी ने अगर चुनाव लड़ते हैं, चुनाव जीतते हैं तो हमारे कुम्हरार की जनता का भला होगा। और कुम्हरार की ऐसी स्थिति है कि इतना दयनीय स्थिति पूरे बिहार में किसी भी विधानसभा की नहीं है। यहाँ कोई नेता नहीं है, कोई जनता जनता का सुनने वाला नहीं है। ये सब बातों को देखते हुए हमारे कुम्हरार की जनता ने, हमारे व्यवसायी भाइयों ने ये सलाह किया और हमको प्रोत्साहन किया कि आप कुम्हरार से चुनाव लड़िए और कुम्हरार की जनता की सेवा कीजिए।
जी, अगर आप जनता के बीच जा, जाते हैं तो वहाँ के लोग तो आपसे पूछेंगे कि आप मेरे लिए क्या कुछ करेंगे, तो वैसे में आपकी अगर मैं मैनिफेस्टो की बात करूं तो आपके पास उनको देने के लिए क्या कुछ होगा?
देखिए, चुनाव आएगा तो हम अपना मैनिफेस्टो जारी करेंगे।
हम्म
अभी मैनिफेस्टो मैं नहीं बताऊंगा।
हम्म
और जहां तक काम करने की हमको जनता वोट क्यों देगी, तो हम कुम्हरार में रहते हैं और कुम्हरार की गली गली को हम जानते हैं, कुम्हरार के हर स्थिति परिस्थिति को जानते हैं और कुम्हरार में जो समस्या है उस सबको जानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
कुम्हरार की सबसे पहली समस्या क्या है कि जल जमाव।
हम्म
प्रचंड गर्मी में भी कुम्हरार की कई हिस्सों में हमेशा पानी लगा रहता है। तो सबसे पहला तो प्राथमिकता होगा कि कुम्हरार की कुम्हरार से पानी का निकास किया जाए, वहाँ जल जमाव नहीं हो। दूसरी समस्या है कि वहाँ बिजली के तार लुंज पुंज है। आज भी बहुत सा एरिया है जिसमें बांस पर तार टांग करके लोग बिजली जला रहा है, रोड खंडहर बना हुआ है। तो ये सब समस्या है। ये सब समस्या के समाधान के लिए ही हमको कुम्हरार की जनता तैयार किया है कि आप चुनाव लड़िए। अब रह गया कि ये सब समस्या का समाधान कैसे होगा, जब चुनाव आएगा, मेरा मैनिफेस्टो आएगा, उसमें सब आपको पता चल जाएगा कि हम उसका समस्या का समाधान कैसे करेंगे।
जी, आप चूंकि निर्दलीय उम्मीदवार हैं, तो अगर किसी बड़ी पार्टी से आपको मौका दिया जाता है तो आप किस पार्टी के साथ जाना चाहेंगे?
देखिए, हम कोई नेता नहीं है कुम्हरार का या बिहार का या पटना का कोई बड़ा नेता नहीं है, हम एक समाज सेवी हैं। हम बताया ना कि हम समाज सेवा करने में अपने को खुशी महसूस करते हैं कि हमसे जितना सेवा हो सके, इसी के ऊपर लोगों ने प्रभावित होकर के हमको चुनाव लड़ने के लिए बोला है। रह गया समस्या का समाधान नेता नहीं करता है, समस्या का समाधान सिस्टम करता है।
हम्म
तो सिस्टम में काम करवाने वाला आदमी चाहिए, उसके लिए चाहे कोई भी पार्टी का नेता हो, उसमें जज्बा होना चाहिए, उसमें जोश होना चाहिए, काम करवाने की नीयत होनी चाहिए।
हम्म
तो काम करवाने के लिए, समस्या के समाधान के लिए हमको लोग चुनाव लड़ रहा है, हम चुनाव लड़ रहे हैं, इसमें पार्टी से कोई लेना देना नहीं है।
जी
अब रह गया पार्टी की बात, तो जब चुनाव होगा, रिजल्ट आएगा, उस समय की क्या परिस्थितियां हो रहती है वो सब देखा जाएगा।
जी, आपने समस्या की बात करी, आपने कहा कि वहाँ पर जो सबसे बड़ी समस्या है वो है जल जमाव की समस्या, और आपने ये भी कहा कि सिस्टम को दुरुस्त करना होगा, लेकिन आपके पास इसको लेकर क्या कुछ रणनीतियां हैं कि आप जल जमाव की समस्या को दूर करेंगे?
हाँ, मेरे पास रणनीतियाँ है। जैसे चौदह साल का तो छोड़ दीजिए, अभी दो हज़ार उन्नीस अक्टूबर में बाढ़ आया था, जो पूरा विश्व देखा था, जो कुम्हरार में जो हुआ था उसको पूरा देश पूरा विश्व देखा था।
हम्म
चलिए, बाढ़ आता है, आना भी चाहिए, बरसात स्वास्थ्य के लिए, प्रकृति के लिए बढ़िया चीज़ है, लेकिन पानी निकल जाना चाहिए।
हम्म
तो चौदह साल का छोड़ दीजिए, हम लास्ट का जब पानी आया था तो हमने सिस्टम में गया था, कहीं कहीं जो भी हमसे बन सका हम किए थे, लेकिन कुछ हुआ नहीं। उसके बाद हमने नवंबर में एक मीटिंग की रखा, पूरे कुम्हरार के जनता को खबर किया, उसमें करीब चार सौ साढ़े चार सौ आदमी आए थे। वो मीटिंग का मेन मुद्दा था कि आखिर पानी निकलेगा कैसे, हर साल बरसात आता है, हर साल पानी आता है, तो इसका उपाय तो किया जाए।
हम्म
तो हम लोग क्यों नहीं अभी से लग जाएं कि अगला साल पानी आए निकल जाए। उसके लिए हमने एक मीटिंग किया था, सब लोग अपना अपना सुझाव दिया था, जिसको प्रिंट करके हमने पटना के पूरे छोटे से बड़े आला अधिकारी के पास हमने उसको बताया और एप्लीकेशन दिया, उसका रिसीविंग भी मेरे पास है और मैंने उसमें बताया है बताए हैं कि पानी कैसे निकलेगा। हमको कोई नगर निगम का स्टाफ, हमको कोई बड़ा अफसर, कोई बड़ा नेता, कोई जनप्रतिनिधि या कुम्हरार की जनता हमको बुलाए, पूछे कि कुम्हरार का पानी निकलेगा कैसे। हम बताए हैं, उसमें उसमें बताए, बाजार पे लिख कर दिए हैं, लेकिन यहाँ तो काम करना नहीं है, काम करना नहीं है तो कैसे होगा? और ये सब होगा। और आप पूछ सकते हैं कि आप कैसे कर दीजिएगा, जब सत्रह किलोमीटर समुद्र में जब तीन तला पुल बन सकता है, ट्रेन बसें चल सकती है, तो क्या कुम्हरार की सात किलोमीटर की पानी नहीं निकल सकती है? निकलेगी। उसके लिए नियत होनी चाहिए, काम करने की नियत होनी चाहिए। और मेरा जो पहला माने मुद्दा है जल जमाव की, वो जल जमाव की मुद्दा है, उसको हम करेंगे और उसके लिए हम अपना मैनिफेस्टो तैयार कर लिया है और कैसे करना है वो मेरे पास सब विजन है। समय आएगा तो हम आपको बताएंगे।
जी, हमने सुना है कि एक पुजारी को आपने घर भी बना करके दिया है, तो इसके पीछे की वजह क्या है? कहीं ये कोई चुनावी स्टंट तो नहीं?
देखिए, हम दो हज़ार नौ से पटना में हैं और दो हज़ार दस से मेरा सामाजिक सेवा और धार्मिक सेवा चलते रहता है।
हम्म हम्म
ये कोई चुनाव से मतलब नहीं है। हम तो चुनाव को दूर दूर तक नहीं जानते थे। ये समाज सेवा करने के बदले में यहाँ की जनता ने बोला कि आप ऑपरेशन तो बहुत बढ़िया कर लेते हैं, लेकिन आपको डॉक्टर की उपाधि नहीं है, तो हम लोग चाहेंगे कि एक आप समाज सेवी की लाइसेंस ले लें, चुनाव लड़के एक आप जनप्रतिनिधि हो जाएं कि आप और इससे भी बेहतर काम कर सकें।
हम्म
ये चुनाव बीस में आ रहा है और मंदिर हमने बनवाया, सोलह में बनवाया, पुजारी के घर रहने के लिए बनाया।
हम्म
तो उसी दरमियान में छठ घाट बनाना, साड़ी बांटना, कंबल बांटना, होली मिलन करना, किसी गरीब की लड़की की शादी करवाना, किसी की श्राद्ध में मदद करना, ये मेरा, आप मेरे क्षेत्र में मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ आप पता कर सकते हैं, ये चलता रहता है। मैं बताया ना कि मैं चाहता हूँ कि जो भी हम कमाते हैं उसका कुछ हिस्सा समाज सेवा में लगे। उसी दरमियान में आया, हमको लगा कि मंदिर तो बन रहा है लेकिन हमारे पुजारी जी को रहने का कोई जगह नहीं है, तो उसमें बनवा दिया जाए, तो उसको बनवा दिए।
जी, अगर हम बात करें आपके व्यवसाय की, तो आखिर राजनीति में ऐसा क्या कुछ है कि व्यवसाय को छोड़कर आप राजनीति में आ रहे हैं?
व्यवसाय को हम छोड़ नहीं रहे, व्यवसाय मेरा बाल बच्चा करेगा, स्टाफ करेगा, सिस्टम करेगा।
हम्म
हम राजनीति में आ रहे हैं सेवा करने के लिए।
हम्म
हमको नशा है कि हम जितना से जितना समाज का सेवा कर सके, इसके लिए हम राजनीति में आ रहे हैं।
हम्म अगर बात करें कोरोना काल की, तो कोरोना काल में बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बेघर हो गए, कईयों के जो जॉब थे वो चले गए, तो उनके लिए आपने क्या कुछ किया?
हमने बहुत कुछ किया, हमने एक ही काम नहीं किया कि पाँच किलो अनाज देकर फोटो खिंचवाई, ये हमने काम नहीं किया। नहीं तो हमने जो किया वो जिसको किया वो जानता है या भगवान जानते हैं। हमने बहुत किया, आप सोच नहीं सकते कि वो हम उतना कर सकते हैं, लेकिन जो इसके लिए किया वो तो वो, वो, वो जानेगा।
जी जी बिल्कुल, लेकिन फिर भी हम जानना चाहेंगे कि कुछ एक दो बातें आप बताएं कि उसमें क्या कुछ आपने करा कि जो गरीब लोग थे, जो ज़रूरतमंद लोग थे, उनको आपसे सहायता पहुंची।
देखिए, सबसे पहले तो हम बहुत लेबर तबके से नीचे के आदमी से जुड़े हुए हैं, मेरा प्रेम है उन लोगों के साथ।
हम्म
तो जब कोरोना काल आया, लॉकडाउन हुआ, वो लोग रोड पर आ गए। मेरा यही वादा था उन लोगों से कि जब तक हम हैं, जब तक जिएंगे तब तक आप लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म
और उन लोगों को राशन दिया, दवाई दिया, इलाज करवाया।
हम्म
यहाँ तक कि हमारे व्यवसाय से जुड़े हुए कई लेबर मिस्त्री जो गांव चले गए, हम यहाँ तक कि उन लोगों को गांव में भी बैंक के द्वारा हम पैसा भेजे, जिसका रसीद उन लोगों के पास है, मेरे पास है, और लोग बताएगा।
हम्म
रह गए कि जहाँ जहाँ स्वयं समाज सेवी लोग खाना पीना बना रहे थे, लंगर चला रहे थे, बांट रहे थे, वहाँ भी मैंने पहुँचाया, उन लोगों को दिया कि आप लोग मेरे तरफ से भी कुछ खाना पीना उन लोगों को बांटिए। लेकिन हाँ, हमने फ़ोटो नहीं खिंचवाया और किसी को बताने की कोशिश नहीं किया कि हमने इनको पाँच किलो अनाज दिया। और जो ये दिखाने के लिए जो ये गाड़ी में भर के पाँच किलो मोटरी लेकर के लोग जाते थे, उसमें आलू था, क्या था, हमको लगता है कि हम एक आध पैकेट देखे थे, वो आदमी के खाने लायक थे नहीं, खाने लायक नहीं थे। लेकिन हमने जो दिया वो शुद्ध अनाज दिया, चावल दिया, आटा दिया, यहाँ तक कि बहुत लोगों की पैसे की ज़रूरत थी तो उसको पैसे भी दिए।
जी।
जितना बन सका उतना दिया, जितना बन सका। दान करने का, मदद करने का तो कोई मीटर नहीं है।
हम्म
और आज भी कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं, जितना जब तक होगा उतना करेंगे।
जी। अगर चुनाव में आप जीत जाते हैं तो सबसे पहले आप जनता के बीच जाकर क्या कहेंगे और कौन सा काम ऐसा होगा जो आप पहले करना चाहेंगे?
अगर हम चुनाव जीतते हैं तो पहला मेरा प्राथमिकता है, मेरा मैनिफेस्टो में रहेगा, या बार बार पूछ रही तो हमको बताना पड़ रहा है।
हम्म जी बिल्कुल, मैं जरूर जानना चाहूंगी क्योंकि आपके क्षेत्र की जनता भी जानना चाहेगी कि अगर वो आपको वोट दे रही है, आपको अगर जन अपना जनप्रतिनिधि बना रही है तो ये हमारे लिए क्या कुछ करेंगे।
हाँ
इसलिए मैं भी चाहूंगी कि आप हमारे कैमरे के सामने BiharNews के माध्यम से बताएं।
हाँ हाँ जी, तो आपने बार बार रिपीट किया तो उसको बता देना चाहता। मेरा पहला प्राथमिकता है कि कुम्हरार में पानी नहीं लगे।
हम्म
मैं जनता से वादा करूंगा, इसके लिए शपथ पत्र दूंगा कि आपने दस साल सुशील मोदी जी को दिए, आज कुम्हरार के चलते सुशील मोदी जी आज भारत के राष्ट्रीय नेता के तौर पर जाने जाते हैं। पंद्रह साल अरुण सिन्हा जी रहे, पच्चीस साल आपने दूसरे को दिया, हमको पच्चीस महीना दीजिए आप, मात्र पच्चीस महीना, दो बरसात। अगर दो बरसात में पानी नहीं निकलेगा तो पच्चीसवां महीने में हम अपने आप रिजाइन मार देंगे, हम विधायक से रिजाइन मार देंगे। ये मेरा पहला वादा है। अब रह गई कि पानी कैसे निकलेगा। जो आप पूछ सकते हैं कि जब पच्चीस साल में पानी नहीं निकला तो पच्चीस महीने में आप कैसे पानी निकलेगा। हम अभी आपको जिक्र किए कि बड़े बड़े समुद्र में जब पुल बन सकता है तो ये कुम्हरार की पानी नहीं निकलेगा, निकलेगा। उसके लिए मेरे पास प्लान है, पानी कैसे निकलेगा वो मेरे मैनिफेस्टो में आएगा, हमसे डिबेट होगा, हमसे बुला के पूछिएगा कि कैसे पानी निकालिएगा, हमारे पास है।
वैसे तो मैं अभी भी आपसे जानना चाहूंगी कि आपके पास क्या प्लान है, कैसे वहां से पानी निकलेगा।
ठीक है, आपने बार बार पूछे तो मैं एक आध पॉइंट बताऊंगा। जैसे देखिए, कुम्हरार का जो नक्शा है, नेता लोग अपने काम नहीं करने की वजह से बताते हैं कि ये कटोरा है तो इसका परिसीमन कुछ है, ये है नहीं है।
हम्म
देखिए, कुम्हरार में या आधा पटना में कहिए तो दो नहर है, बड़ी बड़ी नहरें हैं। एक सैदपुर की नहर है, एक ट्रांसपोर्ट नगर की नहर है, बाईपास की नहर है, जो मीठापुर से आता है और पहाड़ी पर जाता है।
जी,
एक सैदपुर से जाता है इधर से और वो बाजार समिति रामपुर होते हुए, सनीचरा होते हुए वो भी पहाड़ी पर आता है।
हम्म
ये आप अपने रिपोर्टर को भेजिए, इस नाला का दशा देखिए कि क्या दशा है। पानी निकालने के लिए, पानी आपको निकालने की क्या जरूरत है, पानी तो खुद ब खुद निकल जाएगा, आप व्यवस्था कर दीजिए। इस दो नाला को अगर मॉडिफाई कर दिया जाए, नीचे सीमेंट, साइड से सीमेंट, ऊपर से सीमेंटेड अगर कर दिया जाए, इसको ढाल बना दिया जाए, तो कुम्हरार ही की नहीं, पटना की आधा पानी जो है वो पहाड़ी पर जाके निकल जाएगा। प्लस जहां पानी निकलता है वहां मुंह छोटा है उसका, वहां चौड़ा होना चाहिए। ट्रांसपोर्ट नगर में दो सम्प हाउस बने हुए हैं, पिछले बरसात में एक सम्प हाउस में डीजल ही नहीं था, एक का उद्घाटन ही नहीं था हुआ था। और जाकर देखिए ट्रांसपोर्ट नगर ही पानी निकलता है, ट्रांसपोर्ट नगर का क्या दशा हुआ है। तो पानी निकालने का है, अगर ये दो नाला दुरुस्त कर दिया जाता है तो बीच में जितने नाला है छोटे छोटे उसको उसमें जोड़ दिया जाएगा तो उसका पानी सब निकल जाएगा।
जी।
उसके बाद कहीं कहीं प्रॉब्लम हो सकता है कि जैसे लेबलिंग का, उसके लिए बड़े बड़े मशीन करोड़ों रुपए का जब बरसात आता है तो मशीन याद आता है, क्यों? चोरी करने के लिए, कमीशन खाने के लिए। आपको जब बरसात है तो क्यों मशीन खरीदे?
आप पहले क्यों नहीं खरीदे? आज जाके देखिए बाईपास पर, बाईपास पर जिसका घर है, जो बाईपास पर शौक से घर बनाया, उसको बाईपास पर चढ़ना होगा तो सात किलोमीटर घूम के आएगा। क्यों? सरकार की आन बान शान है कि पानी नहीं लगने देंगे। उसके लिए किसी का घर तोड़ दे, किसी का रास्ता तोड़ दे, उससे मतलब नहीं है, पानी नहीं लगना चाहिए। तो ये सब समस्या है। क्यों नहीं उस पर पुल बना, क्यों नहीं उसकी नाला का नवीकरण हुआ? आप इस पटना में पार्टी के हम नाम नहीं रखेंगे, आज एक ही आदमी की सरकार है, चाहे वार्ड का हो, मेयर का हो, मुख्यमंत्री का हो, राज्यपाल का हो, मेयर का, सबका है। मेन समस्या है पानी का। ये शहर है, यहाँ लोगों को राशन की राशन नहीं चाहिए, यहाँ केवल रोड, बिजली, पानी की व्यवस्था कर दीजिए, सब लोग खुश है। लेकिन सबसे स्थिति उसी का खराब है। तो ये सब है, आप उसको दिखवाइए। अब नाला है, देखिए, अगर नाला बना दिया जाए, अगर सैदपुर वाला नाला बना दिया जाए और नाला के तरफ दोनों तरफ रोड बना दिया जाए तो पटना का आधा ट्रैफिक भी कम हो जाएगा और लोग सुगमता से पूर्वी पटना से पश्चिमी पटना तक आ सकते हैं।
जी।
लेकिन ये टारगेट है। और रह गया कि ये कोई अपने जेब से करना है, हमको करना है, सब जनता का पैसा है, सिस्टम है। जब हम नौकरी करते थे तो मेरा बॉस एक बार बोला था, काम नहीं हुआ था तो बोला था कि विनोद कुमार जी आपको केवल मुंह से बोलना है, करना नहीं आपको।
हम्म
अब मुंह से नहीं बो, बो, बोल सकते, हम आपको इतना तनख्वाह दे रहे हैं। तो हमको जनता अगर जिताता है, अगर जनता वोट दे के हमको चुनाव जिताता है, विधायक बनाता है, तो क्या हम इतना नहीं कर सकते? हमको तो कलम से लिखना है, हमको मुंह से बोलना है, काम तो सिस्टम को करना है, सरकार को करना है, तो इतना हम नहीं कर सकते हैं।
हम्म
तो हम करेंगे, मेरा जज्बा है कि हम ये सब काम करेंगे और मात्र दो साल के अंदर, मात्र वादा करते हैं, आपसे भी वादा करते हैं और जनता से भी वादा करते हैं कि मात्र हमको दो साल दीजिए, ये सब समस्या खत्म हो जाएगा।
जी जी
ऐसे समस्या तो बहुत है, कुम्हरार में बहुत समस्या है, लेकिन वो धीरे धीरे सब होगा, जनता का आशीर्वाद होगा तो आगे आएंगे, फिर करेंगे। लेकिन सबसे पहला समस्या है कुम्हरार का कि जल जमाव नहीं हो, रोड ठीक हो और ये जो बिजली की तारें हैं वो सही ढंग से हो।
हम्म
बाकी बहुत काम है, स्वास्थ्य की समस्या है, शिक्षा की स्वास्थ्य समस्या है, तो हम ऐसे आप कैमरा के सामने डैश डिक हांग दे कि ये कर देंगे वो कर देंगे, मेरे बस का नहीं। जब तक सरकार में हम नहीं आएंगे, कोई विभाग हमको नहीं मिलेगा, हम ये नहीं कर सकते।
हम्म
लेकिन इसके लिए हम सक्षम हैं, इसके लिए हम किसी पार्टी में रहें, किसी पद पर रहें या नहीं रहें, अगर हम जनता की प्रतिनिधि चुने जाते हैं तो ये काम हमारे बस का है, ये कर सकते हैं।
जी।
आप ये भी पूछ सकते हैं कि आप निर्दलीय जीत के जाएंगे, आप किसी सरकार में नहीं रहेंगे तो आप कैसे करेंगे, आपको दिक्कतें होगी। हमको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप जानते हैं एक विधायक की कितनी तनख्वाह है, एक विधायक को कितना पैसा मिलता है?
सब नेट पर लगा हुआ है। अगर हम कहते हैं कि जो भी तनख्वाह है मेरा, जो भी विधायक का तनख्वाह है, उसमें से दस बीस हजार रुपया हम अपने पेट्रोल के लिए, ड्राइवर के लिए, घूमने के लिए अगर रख लें, उसमें से पैसा निकाल दे तो समझ से अगर पैसा उस समाज में खर्च कर दे तो कितना पैसा होता है। एवरेज हमारे हिसाब से, हम परफेक्ट नहीं जानते हैं इसलिए परफेक्ट नहीं बोलेंगे, एक विधायक को कम से कम अढ़ाई तीन लाख रुपया मिलता होगा हर महीना। आज बताइए, हम अपने कमाई से इतना खर्च करते हैं, अगर हम विधायक हो जाते हैं उसमें बीस पच्चीस हज़ार पचास हज़ार रुपये भी हम रख लेते हैं और दो लाख रुपये बचता है, एक साल में चौबीस लाख रुपया होता है। चौबीस लाख समझ रहे कितना का बोलते हैं आजकल, एक मोहल्ला का कलेवर बदल जाएगा, रोड बन जाएगा, बिजली बन जाएगा। ये तो किसी के बस का नहीं, ये तो हमारे बस का है, ये तो कोई नहीं छीन सकता है हमसे।
जी
तो मेरे पास जज्बा है, करने की आइडिया है, और हम जमीन के आदमी हैं, हम बहुत नीचे से ऊपर उठे हैं। हम किसी के पीछे पीछे घूम करके, किसी के झंडा ढो करके हम चुनाव में नहीं आए हैं और विधायक और एम पी नहीं होने जा रहे हैं। हम मेहनत के बल पर, हम काम के बल पर, हम जनता से ये आशा करते हैं कि हमारे जैसे आदमी को आप लोग एक बार मदद करें और पच्चीस साल झेले ना, पच्चीस साल झेले, दो साल पाँच साल जाते कितना देरी लगेगा। अगर मान लीजिए कि हम कह रहे हैं कि दो साल के बाद रिजाइन कर देंगे, सपोज अगर हम नहीं रिजाइन करें, पांचवा साल जाते कितना टाइम लगेगा। हमको बेइज्जत करके आप लोग उतारिए, जमानत मेरी जब्त करा दीजिए, लेकिन एक बार हमको मौका दीजिए। और हमको नहीं, हम पूरे बिहार के जनता से निवेदन करेंगे कि हमारे जैसे कैंडिडेट को कम से कम बीस पच्चीस अगर विधानसभा में भेज देते हैं तो आपका बिहार का कलेवर हम लोग बदलने की हैसियत रखते हैं।
जी, BiharNews के तरफ से सारी शुभकामनाएं आपके आपके लिए ही है और उम्मीद करते हैं कि आप चुनाव जीते और जो कुम्हरार की जनता है वहाँ की जो समस्याएं हैं उसको जल्द से जल्द आप ठीक करें। चलते चलते हम चाहेंगे कि कुम्हरार विधानसभा की जनता जो है उनके लिए कुछ आप संदेश दें।
देखिए, कुम्हरार की जनता को और बिहार की जनता को हम यही संदेश देना चाहते हैं कि ये जो चुनाव आता है तो पहले आप लोग समझें कि चुनाव जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है और हमको वोट किसको देना चाहिए। जैसे ये विधानसभा का चुनाव है, ये चुनाव होता है कि आपका विधायक जनप्रतिनिधि चुन कर जाए तो आपके समस्या को विधानसभा में उठाए। आप बता दीजिए कि पंद्रह साल में अगर कुम्हरार की नाम अगर विधानसभा में गया हो, नहीं गया हो, तो आप लोग किसी पार्टी को मत देखिए, किसी जाति को मत देखिए, किसी मुख्यमंत्री को मत देखिए, किसी विपक्ष के मुख्यमंत्री को मत देखिए। आप लोग ये मत समझिए कि ये जीत के जाएंगे तो क्या करेंगे। आप लोग केवल एक उचित, ईमानदार, स्वच्छ छवि की जनप्रतिनिधि को चुनिए। वो जनप्रतिनिधि जाएगा, आपके समस्या को उठाएगा और आपकी समस्या को दूर करेगा। और अगर आप पार्टी पर, जाति पर जाते हैं तो जैसे हो रहा है वैसे होगा। तो हम एक बार फिर हाथ जोड़ करके कुम्हरार की जनता से और बिहार की जनता से नम्र निवेदन करते हैं कि आप एक नेता नहीं, एक सेवक चुनिए, और सेवक चुनेंगे तभी आपका कल्याण होगा, आपकी सेवा हो सकता है, आपकी समस्या का समाधान हो सकता है। बाकी अगर मुख्यमंत्री और मंत्री या जो भी ऊपर देखते हैं तो ये ठीक नहीं। अब मान लीजिए, देखिए मुख्यमंत्री, आप देखते हैं कि मुख्यमंत्री अगर बढ़िया मुख्यमंत्री हो, ईमानदार मुख्यमंत्री हो, उसके अंदर अगर पच्चीस पचास भ्रष्ट विधायक चुन के चले जाएंगे तो क्या कर पाएंगे? कुछ नहीं कर पाएंगे मुख्यमंत्री जी। अगर बोलेंगे तो उनका सरकार गिरा देगा। तो और मान लीजिए किसी को आप कहते हैं कि नहीं ये जीतेगा तो खराब मुख्यमंत्री है, अगर वो मुख्यमंत्री होता है, अगर हमारे जैसे पचास को बढ़िया ईमानदार अगर विधायक चुन के जाता है तो खराब मुख्यमंत्री को भी बढ़िया बना देगा, उनको ईमानदारी से काम करना पड़ेगा। इसलिए जनता से बार बार हम नम्र निवेदन करते हैं कि आप लोग एक जनप्रतिनिधि चुनिए, अपना काम कीजिए। आपका काम है विधायक बनाना, विधायक मुख्यमंत्री का चुनाव करेगा। इसलिए बार बार आग्रह करेंगे कि आप विधायक बनाइए, विधायक का काम है मुख्यमंत्री बनाना।
जी विनोद जी, हमारे साथ बातचीत करने के लिए आपका धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और कुम्हरार की, बिहार की जनता को सादर प्रणाम।
तो आपने देखा कि हमारे साथ बने हुए थे विनोद पाठक, जिन्होंने हमारे सामने हमारे BiharNews के माध्यम से ये वादा किया है कि अगर वो चुनाव में जीत जाते हैं तो कुम्हरार विधानसभा की जो सबसे बड़ी समस्या है जलजमाव की, उसे वो खत्म करेंगे। आज के कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देखते रहिए BiharNews. नमस्कार।